class 12 का physics स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। और ये हम लोग का आज का क्या होगा, पहला चैप्टर होगा। और इससे पहले इलेवेंथ तुम लोग कर चुके हो। और हम लोग का ये जो रहने वाला है ना क्लास ट्वेल्थ वाला, काफ़ी ज़्यादा इजी रहने वाला है, मतलब इलेवेंथ के तुलना में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगा ये चैप्टर्स। और करंट इलेक्ट्रिसिटी ऐसा चीज़ भी है, मतलब जो इसमें पढ़ना है ना हम लोगों को, मैग्नेट से रिलेटेड चीज़ पढ़ना है, करंट से या चार्ज से रिलेटेड चीज़ पढ़ना है, तो ये सारा ऐसे ही देख करके थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगता है, है ना। लोग खेलने के लिए देखते हो ना, बचपन में लोग मोटर वगैरह खरीद लेते हैं और खोल खाल के चुम्बक वुम्बक उसका सारा कुछ निकाल लेते हैं, है ना। तो ये हम लोग का काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इलेवेंथ के तुलना में काफ़ी ज़्यादा ईजी लगने वाला है, ठीक है। तो आज हम इसमें इंट्रोडक्शन देंगे कि हम लोग क्लास ट्वेल्थ के फिजिक्स में पढ़ना क्या क्या है, ठीक है। और उसके बाद ट्वेल्थ में क्या क्या पढ़ना है, कितना सारा चैप्टर है, और उसके बाद फर्स्ट चैप्टर जो है electrostatics, उसके अंदर क्या क्या पढ़ना है वो हम लोग आज देखेंगे, ठीक है। वो सारा टॉपिक कवर कर लेंगे, क्योंकि एक बार अगर जान लेना कि पढ़ना क्या है तो वो चैप्टर थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगने लगता है, ठीक है ना। थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए क्या जानने वाले हैं, क्या जानने वाले हैं, जानेंगे तब तो थोड़ा सा अच्छा लगेगा, स्टार्टिंग से ही लगेगा कि चलो उसके प्रति थोड़ा सा इंटरेस्ट जगेगा, है ना। तो आज हम वो सारा बताने वाले हैं। और इसके साथ ही इंड में, ठीक है, इंड में एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टोरी सुनाने वाले हैं जो कि मेरे इंजीनियरिंग कॉलेज के टाइम का है, और उस स्टोरी को हमने महासंग्राम में भी लिखा है, ठीक है। आ, उसमें भी आ, महासंग्राम वाला भी तुम लोग देख सकते हो, एक बार सर्च कर लेना जब भी फ्री रहो। हालांकि इलेवन ट्वेल्थ हो टाइम नहीं है कि तुम लोग स्टोरी सुनो और देखो, लेकिन फिर भी कभी अगर बोर्ड फील करते हो तो एक बार मी ACADEMY पर सर्च कर लेना, महासंग्राम मी ACADEMY, या फिर hosteller V S D scholar Me Academy search करोगे तो वहाँ पर भी मिल जाएगा, या फिर crime in engineering college ये भी सर्च करोगे तो वो स्टोरी मिल जाएगा। तो उसी का एक पार्ट है, ठीक है, जो हम लास्ट में सुनाएंगे और उससे काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। और एक बात समझ लेना, अगर इंजीनियरिंग कॉलेज में एंटर करने से पहले ये स्टोरी एक बार तुम लोग देख लेते हो ना, जो कि बहुत बहुत सारा चीज़ एटी नाइन्टी परसेंट बिल्कुल सही घटना है, तो बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा पहले ही। आगे चल करके तुमको क्या करना है इंजीनियरिंग कॉलेज में वो तुम लोग पहले ही समझ जाओगे, ठीक है, किसी तरह कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का क्लास। तो देखो हम लोग को सबसे पहले कौन कौन सा चैप्टर्स पढ़ने हैं क्लास ट्वेल्थ में, उसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले जो हम लोग को पढ़ना है, यहाँ पर देख सकते हो, पहला चैप्टर हम लोग का है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड, ठीक है। electrostatics हम पहला चैप्टर बोले थे। electrostatics के अंदर ये दोनों ही आ जाएगा, फर्स्ट वाला सेकंड वाला। यहाँ पर जो लिखा हुआ है ना एनसीईआरटी के अनुसार लिखा हुआ है। तो अगर हम लोग आ, हम लोग जो पढ़ेंगे electrostatics पढ़ेंगे, उसी के अंडर हम लोग कवर कर लेंगे इसको, electric charge and field. Charge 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 का कहानी तुम लोग जानते हो या नहीं जानते हो? चार्ज का कहानी आ, देखो इंटरेस्टिंग ये तब लगता है ना, खासकर ठंडा के टाइम में, वो जो कंबल होता है ना, कंबल के अंदर ओढ़ करके सो जाओ कंबल में थोड़ा सा ऐसे हाथ लगोगे ना तो पूरा चिंगारी टाइप का निकलेगा, वो होता है चार्ज का कमाल। कंबल से निकल करके अगर मोबाइल तुम्हारा चार्जर के साथ कनेक्टेड है ना, जा करके मोबाइल उठा लो ना, तेज़ी से झटका लगेगा, है ना। तो वो सारा चार्ज का कमाल होता है। चेयर पर बैठ जाओ, प्लास्टिक के चेयर पर बैठ जाओ और उसके बाद उस पर थोड़ा देर तक कुछ कपड़ा से मारते रहो उसको, चेयर को, ठीक है, चार्ज तुम्हारे बॉडी के अंदर भर जाएगा। उसके बाद जो व्यक्ति चेयर पर बैठा हुआ है ना, हाँ यहाँ पर ध्यान रखना, उस व्यक्ति के पैर में चप्पल होना चाहिए, वो अर्थ के साथ कनेक्टेड नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो चार्ज है ना, चार्ज ऑफ फ्रिक्शन की वजह से, जैसे तुम कपड़ा से अगर चेयर पर मार रहे हो तो फ्रिक्शन क्रिएट हो रहा है और उस फ्रिक्शन की वजह से चार्ज ट्रांसफर हो रहा है उस आदमी के शरीर में। अब वहाँ पर अगर वो चप्पल पहने हुए नहीं है या फिर अर्थ के साथ अगर कनेक्टेड है ना, तो सारा चार्ज उसकी बॉडी से होकर के अर्थ में चला जाएगा। तो वो जो व्यक्ति है, जो भी चेयर पर बैठा हुआ है, उसके पैर में चप्पल होना चाहिए या कोई भी नॉन कंडक्टर चीज़ होना चाहिए ताकि वो अर्थ के साथ कनेक्टेड ना हो, ठीक है। कुछ देर कपड़ा से मारते रहो, अब उसके अंदर चार्ज स्टोर हो गया। अब अगर कोई व्यक्ति, दूसरा व्यक्ति जिसके पैर में चप्पल नहीं है, अर्थ पर खड़ा होकर के अगर उसको टच करेगा ना तो चिंगारी वहाँ पर निकलेगा, ठीक है, झटका लगेगा और चार्ज जो उसकी बॉडी में जमा हुआ है वो तुम्हारी बॉडी के थ्रू, मतलब जो भी उसको टच करेगा उसकी बॉडी के थ्रू अर्थ में चला जाएगा, तो वहाँ पर भी चिंगारी निकलता है और वो भी चार्ज का कमाल है। तो उसी के बारे में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज। वो चार्ज की वजह से फील्ड कितना बनता है, मैग्नेट की वजह से फील्ड बनता है ना, उसी तरह से चार्ज की वजह से भी फील्ड बनता है। मैग्नेट की वजह से जो फील्ड है वो दिख जाता है क्योंकि आयरन को अट्रैक्ट करता है जो हम लोग को दिख जाता है, पर ये चार्ज वाला जल्दी दिखता नहीं है, दिखता ही नहीं है, बहुत मुश्किल है। उसके बाद पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस पढ़ने वाले हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पढ़ने वाले हैं। और पोटेंशियल जानते हो ना, पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से करंट फ्लो करता है, तो उसको थोड़ा सा डीपली स्टडी करेंगे। कैपेसिटेंस ये नया चीज़ तुम लोग को मिलने वाला है क्योंकि टेंथ में तुम लोग सिर्फ रेजिस्टेंस के बारे में पढ़ा था और यहाँ पर एक नया चीज़ हम लोग को मिलेगा पढ़ने के लिए, वो है कैपेसिटेंस। उसके बाद करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ेंगे, जिसके बारे में टेंथ में तुम लोग ऑलरेडी जान ही चुके हो, है ना, तो ये डिफिकल्ट होने वाला नहीं है। मूविंग चार्ज और मैग्नेटिज्म जानेंगे, ठीक है, मैग्नेटिज्म और मैटर जानेंगे, इसमें मैग्नेट के बारे में हम लोग डीपली पढ़ने वाले हैं, है ना। उसके बाद है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन वो हम लोग देखने वाले हैं। ये भी पहले शायद टेंथ में तुम लोग को नहीं मिला है, फर्स्ट टाइम पढ़ोगे। अल्टरनेटिंग करंट एसी उसके बारे में पढ़ोगे, है ना। अल्टरनेटिंग करंट का यूज जानती हो, टीवी कंप्यूटर जो कुछ भी चला रहे हो तुम लोग, फैन चला रहे हो, बल्ब जला रहे हो, वो सारा का सारा अल्टरनेटिंग करंट के हेल्प से ही हो रहा है, तो उसके बारे में थोड़ा सा डीपली हम लोग जानेंगे। और electromagnetic wave, electromagnetic wave finally हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो ये देखो एनसीईआरटी में फिजिक्स वन और फिजिक्स वन टू दो पार्ट में इसको डिवाइड कर दिया है। तो पार्ट वन में ये सारा कुछ दे रखा है और फिजिक्स पार्ट टू जो दे रखा है, जो हमको थोड़ा सा बोरिंग लगता है, ये वाला जो है ना केमिस्ट्री का पार्ट है, है ना। कहाँ से तुम लोगों को मिलेगा, ये केमिस्ट्री का पार्ट मिलेगा, ये इंटरेस्टिंग है, ये आसान है, है ना। और उसके बाद रे ऑप्टिक्स तुम लोग पढ़ ही चुके हो क्लास टेंथ में, तो इससे जानते हो, आ, इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर डीपली स्टडी करेंगे, इसके जो फार्मूलाज हैं उनको थोड़ा सा प्रूफ कर लेंगे। और उसके बाद वेव ऑप्टिक्स हम लोग एक तो पढ़ने वाले हैं, जो तुम लोग के लिए बिल्कुल नया होगा क्लास टेंथ में या फिर इलेवेंथ में। वेब ऑप्टिक्स ये सब तुम लोग बिल्कुल भी नहीं पढ़े हो, ये बिल्कुल नया चैप्टर होगा, है ना। फिर ये वाला तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, अच्छा लगेगा पढ़ने में। तो ये हमारा पूरा क्लास ट्वेल्थ का सिलेबस है फिजिक्स का, है ना। अब हम लोग इन दोनों में क्या पढ़ने वाले हैं, इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल और कैपेसिटेंस, मतलब कुल मिलाकर के electrostatics. एक बात समझ लेना, electrostatics और करंट दोनों, दोनों देख रहे हो ना, दोनों अलग अलग चैप्टर में दिया हुआ है। दोनों में फ़र्क क्या है? electrostatics में हम लोग जो पढ़ेंगे ना, वहाँ पर चार्ज रुका हुआ होगा, चार्ज इन रेस्ट, वहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक electrostatics में अध्ययन स्टडी करेंगे, ठीक है। और करंट इलेक्ट्रिसिटी जब पढ़ेंगे ना तो उसमें चार्ज होगा मूव कर रहा होगा। ये दोनों चैप्टर में अंतर है। मतलब यहाँ पर जो कुछ भी स्टडी करेंगे वो तब करेंगे ना जब चार्ज हमारा रुका हुआ है। यहाँ पर जो कुछ भी स्टडी करेंगे वो तब करेंगे ना जब चार्ज मूव कर रहा होगा, ठीक है, वो दौड़ रहा होगा वायर के अंदर। चलो अब उसके बाद आगे चलते हैं। electrostatics के अंदर हम लोग कितना सारा टॉपिक पढ़ने वाले हैं, तो बहुत सारा टॉपिक है यहाँ पर। देखो यहाँ पर चार पार्ट में हमने डिवाइड कर दिया, electrostatics वन टू थ्री और फोर। दो तो यहाँ पर दिख रहा है, दो बगल वाला पेज में स्लाइड में मिलेगा। तो यहाँ पर देखो सात सात चीज़, दस दस और सात सत्रह, सत्रह टॉपिक हो गया, सत्रह और तेरह कितना हो गया, थर्टी टॉपिक, और थर्टी के बाद ग्यारह और तो फोर्टी वन है ना। तो कुल मिला करके देखने में लगता है कि बहुत कम चैप्टर है। अगर इस तरह से काउंट करो ना तो देखो आ, अगर ठीक से काउंट किया जाए ना तो ये दोनों मिला करके एक चैप्टर electrostatics, लेकिन electrostatics के अंदर कितना सारा पॉइंट है, टोटल फोर्टी वन पार्ट्स है। तो इस तरह से काफ़ी बड़ा मतलब सिलेबस हो जाता है। करंट दो, एक दो तीन चार, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पाँच, अल्टरनेटिंग करंट छः, सात, सात, इन दोनों को अगर एक में मान लो तो आठ, आठ और डुअल नेचर ऑफ रेडिएशन, इन तीनों को एक में मान लो आठ, एक नौ, एक दस और एक ग्यारह, टोटल मिला के ऐसे ग्यारह हो रहा है। लेकिन एक एक चैप्टर के अंदर इतना सारा कुछ पढ़ना है ना कि मतलब कुल मिलाकर के सिलेबस बड़ा हो जाता है और एक साल का सिलेबस हो जाता है, है ना। हालांकि देखो जो मतलब ये चीज़ है ना, फिजिक्स, हाँ मैथ और फिजिक्स, ये सब एक्चुअली अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना तो ये सब खत्म हो जाना चाहिए इलेवेंथ तक, है ना। एटलीस्ट थ्योरी पार्ट तो सारा कंप्लीट होना ही चाहिए। ट्वेल्थ में आकर के सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल का प्रैक्टिस करो तब एडवांस में चांस बनता है, ठीक है ना। अब दिक्कत ये हो जाता है कि आ, कोई एक सब्जेक्ट अगर कमज़ोर रह गया तो एडवांस से तुम निकल गए, फिर तुमको मेंस की ओर फोकस करना पड़ेगा। तो ये सब तैयारी देखो आज के समय में जो है ना काफ़ी सब लोग एडवांस हो गए, नाइन्थ से लोग तैयारी शुरू कर देते हैं, nine tenth eleven twelfth, total मिलाकर के चार साल, चार साल में नाइन टेंथ में समझ लो कुछ नहीं पढ़ना है, वो तो ऐसे ही तीन तीन महीना का सिलेबस है, तो जो पढ़ना है इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ना है। तो चार साल तुम लोग को ये इलेवन ट्वेल्थ ही पढ़ना होता है, नाइन टेन इलेवन और ट्वेल्थ में, तब जाकर के कंपटीशन में हम लोग उम्मीद रखते हैं काफ़ी अच्छा रिजल्ट आएगा। अब ये नहीं बोल रहे हैं कि जो पहले नहीं पढ़ा उसका रिजल्ट आएगा ही नहीं, लेकिन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है।
चलो तो क्या क्या पढ़ने वाला है, पढ़ने वाले हैं हम लोग। सबसे पहले पढ़ेंगे electrostatics फोर्स के बारे में। तो यहाँ पर फ्रिक्शनल इलेक्ट फ्रिक्शनल इलेक्ट्रिसिटी इसके बारे में थोड़ा सा स्टडी करेंगे। Property of electric charge, charge का प्रॉपर्टी क्या क्या है, जो रुका हुआ चार्ज है वो क्या क्या कर सकता है, उसके बारे में हम लोग जानेंगे। कुलम्स लॉ, कुलम्स एक आदमी आया था, ठीक है, उन्होंने बताया था कि दो चार्ज अगर रखा हुआ है क्या क्या कर सकता है, तो यहाँ पर तो जानकारी मिल ही जाएगा। तो उसी में एक चीज़ ये भी पढ़ने को मिलेगा कि जो चार्ज है ना, दो अगर चार्ज रखा हुआ है तो दोनों एक दूसरे को या तो अट्रैक्ट करते हैं या फिर रिपेल करते हैं। तो कितना फोर्स से अट्रैक्ट या रिपेल करते हैं वो किन किसने बताया था, तो वो कुलम्स साहब बताए थे, इन्होंने बताया था। उसके बाद Coulomb's law in vector form, तो Coulomb's law in vector form, vector form में वही लॉ ही है, बस उसमें एक तो एरो लग जाएगा। वेक्टर मतलब ये जो कुलम्स लॉ है ना वो फोर्स के बारे में बताया है, और फोर्स तो तुम लोग जानते हो वेक्टर है, तो वहाँ पर वेक्टर के रूप में ही इसको स्टडी करेंगे। फिर चार्ज का यूनिट, ये तो एक लाइन का ही ये टॉपिक है, चार्ज का यूनिट बस एक लाइन में सीख जाओगे तुम लोग। फिर रिलेटिव परमिटिविटी, डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट सीखेंगे। और सात वाला ये बहुत ज़्यादा आसान है, continuous charge distribution. Continuous charge distribution के बारे में सीखेंगे, जिसमें लीनियर चार्ज डेंसिटी होगा, सरफेस चार्ज डेंसिटी होगा और वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी होगा। मतलब लीनियर मतलब कि एक रड है उस पर चार्ज है, तो वो कैसा हो उसके बारे में क्या पढ़ेंगे, linear charge density. Surface charge मतलब एक सरफेस है जिसमें पूरा चार्ज फैला हुआ है। और वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी में क्या होगा, एक कोई जिसमें लेंथ भी होगा, चौड़ाई मोटाई सारा कुछ होगा, है ना, तभी ना वॉल्यूम आएगा उसका। तो उसमें जब चार्ज है तो उसके बारे में स्टडी करेंगे, वो हो जाएगा हमारा वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी। इधर देख लो क्या क्या पढ़ने वाले हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में पढ़ेंगे, है ना। जैसे मैग्नेट का अपना फील्ड होता है ना, मैग्नेट को रख दो और उसके आसपास में अगर किसी आयरन को लेकर के जाओ तो क्या करता है, अपनी तरफ उसको खींच लेता है, तो इसका मतलब वो कहीं ना कहीं फील्ड क्रिएट कर रहा है, है ना। तो उसी तरह से ये भी फील्ड क्रिएट करता है, जो तुम्हारा इलेक्ट्रिक फील्ड है ये भी फील्ड क्रिएट करता है और हम लोग अनुभव नहीं कर पाते हैं, है ना। तो ये भी इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। फील्ड क्रिएट कर रहा है तब ना उसको खींच रहा है, दूसरा चार्ज को खींच रहा है ना, आयरन को नहीं खींच रहा है, ठीक है, लेकिन दूसरा चार्ज को तो खींच ही रहा है, तो कहीं ना कहीं उसका इन्फ्लुएंस तो है वहाँ पर। तो उस फील्ड के बारे में पढ़ेंगे और वो फील्ड कितना होता है एक चार्ज की वजह से, वो भी पढ़ने वाले हैं, है ना। Electric field intensity due to point charge. तो एक पॉइंट चार्ज है, सिंपल एक चार्ज इलेक्ट्रॉन है या फिर एक प्रोटॉन रखा हुआ है, तो उसकी वजह से कितना फील्ड बनेगा वो हम लोग पढ़ने वाले हैं। सुपर पोजिशन प्रिंसिपल बहुत आसान है, बस किस तरह से ऐड करना है ना वो हम लोग सीखेंगे कि अगर मान लो कि तीन चार चार्ज रखा हुआ है या फिर दो तीन चार्ज रख दी, तो हर चार्ज की वजह से अपना इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा, है ना। तो इन सारे इलेक्ट्रिक फील्ड का एक रिजल्टेंट तो होगा, टोटल मिलाकर के कितना होगा। जैसे मान लो कि एक यहाँ पर चार्ज है, एक यहाँ पर चार्ज है, एक यहाँ पर है, तो इस पर जो फील्ड बनेगा या फिर यहाँ पर जो फील्ड बनेगा वो तीनों चार्ज की वजह से बनेगा, है ना। तो तीनों चार्ज को जोड़ना पड़ेगा, तो जोड़ने के लिए एक रूल है सुपरपोजिशन प्रिंसिपल, वो हम लोग यहाँ पर सीखेंगे। फिर है electric lines of force due to point charge. तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है ना वो पॉइंट चार्ज की वजह से कितना बनता है वो सीखेंगे। एक डाइपोल, डाइपोल में दो दो चार्ज होता है, एक पॉजिटिव चार्ज एक निगेटिव चार्ज, उन दोनों को कंबाइंड एक साथ करके और सीखेंगे कि उनके वजह से कितना बन रहा है electric field due to equal and like charges. Equal है और लाइक चार्जेज है, सेम टाइप का चार्ज है, तो उस सॉरी यहाँ पर इलेक्ट्रिक लाइन ऑफ फोर्स के बारे में बात कर रहे हैं, मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन के बारे में बात कर रहा है, इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में बात नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ लाइन क्या है एक्चुअली, हम लोग खुद से एक ठो कल्पना की है, ठीक है ना, कि अगर यहाँ पर एक चार्ज रखा हुआ है ना तो उसका फील्ड कुछ इस तरह से होगा, और लाइन ड्रॉ करके हम लोग दिखाते हैं कुछ इस टाइप का होगा। ऐसे दिखने को तो मिलेगा नहीं, हम लोग देख तो सकते नहीं है, है ना। तो एक काल्पनिक लाइन हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं, आगे के चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। और वो मान लेते हैं कि ऐसा ऐसा इसका फील्ड होगा और इसके चपेट में अगर आएगा दूसरा चार्ज तो वो या तो इसको खींच लेगा अपनी तरफ या फिर उसको रिपेल करेगा। तो वो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन किसके किसकी वजह से पढ़ेंगे, एक पॉइंट चार्ज की वजह से। हम थोड़ा सा बता दे रहे हैं कैसा होता है, ठीक है। जैसे मान लो कि एक पॉइंट चार्ज है ए वाला, ठीक है, तो इसकी वजह से ए मान करके चला जाता है, अगर ए पॉजिटिव है तो ए मान के चला जाता है कि इस तरह से इसका फील्ड होगा, है ना। तो ए हो गया electric field due to a point charge, electric field line due to a point charge. हर तरफ इक्वल फील्ड बनेगा, कहीं पर भी दूसरा चार्ज लाओगे ना तो उसको उतना ही फोर्स से अट्रैक्ट या फिर रिपेल करेगा। कहीं पर भी इस लाइन में रखोगे तो एक सर्किल में कहीं पर भी रखोगे, है ना, इधर अगर कहीं पर भी रख देना चार्ज दूसरा तो इक्वल फोर्स से उसको या तो अट्रैक्ट करेगा या फिर रिपेल करेगा। अब जैसे यहाँ पर डाइपोल दिया है तो डाइपोल में एक पॉजिटिव चार्ज होगा एक निगेटिव चार्ज होगा। डाइपोल ऐसा ही अरेंजमेंट होता है जिसमें एक पॉजिटिव और एक निगेटिव चार्ज साथ में लेकर के चला जाता है। तो यहाँ पर हम लोग मान करके चलते हैं कि फील्ड कुछ इस टाइप से होगा, प्लस से निकलेगा और माइनस में इंटर करेगा, है ना, इस तरह से। तो आगे हम लोग इसके बारे में डिटेल पढ़ेंगे। यही इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन है जो कि काल्पनिक है, जो हम लोग को दिखता नहीं है, पर मान करके चलते हैं हम लोग कि ऐसा ही होगा। उसके बाद है due to equal and like charge, ठीक है, जैसे मान लो दोनों प्लस प्लस हो गया तब देखने में कैसा होगा। Due to uniform field, uniform field की वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन कैसे दिखाएंगे। उसके बाद है property of electric line of force. Electric field line ये जो दिख रहा है ना, इसका क्या क्या प्रॉपर्टी है, क्या क्या गुण है, वो हम लोग उसके बारे में सीखेंगे, जानेंगे, है ना। जैसे देखो ये जो है एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करता है। जब हम लोग ड्रॉ करते हैं ना तो इसको कभी कट करके ड्रॉ नहीं करते, तो वो क्या हुआ, प्रॉपर्टी हुआ उसका एक। ऐसा ही आठ दस प्रॉपर्टी है जो हम लोग सीखेंगे। आठ दस में से कम से कम चार पाँच तुम लोग याद रख लोगे तो एग्जाम में आसानी से लिख सकोगे।
इलेक्ट्रिक डाइपोल इसके बारे में हम लोग डीपली पढ़ेंगे, है ना। इलेक्ट्रिक डाइपोल मतलब कि एक पॉजिटिव और दूसरा निगेटिव चार्ज, तो इसके बारे में हम लोग डीपली स्टडी करेंगे। इसके वजह से पोटेंशियल कितना होगा, है ना। यहाँ पर देखो इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी कितना होगा, टॉर्क कितना लगेगा, वर्क काम कितना होगा इलेक्ट्रिक डाइपोल की वजह से, वो सारा कुछ हम लोग पढ़ने वाले हैं, है ना। इलेक्ट्रिक डाइपोल को डिटेल में स्टडी करेंगे, क्या क्या पढ़ेंगे, उसके वजह से बनने वाला इलेक्ट्रिक फील्ड, कितना इलेक्ट्रिक फील्ड बनता है इलेक्ट्रिक डाइपोल की वजह से, उसके वजह से पोटेंशियल कितना क्रिएट होगा, और उसके वजह से टॉर्क कितना जनरेट होगा और कितना काम होगा, ये सारा कुछ हम लोग स्टडी करेंगे। तो ये सारा कुछ हो गया आ, दो तक। उसके बाद आ, तीन में आ जाओ और चार में आ जाओ। तीन चार वाला अब अभी नहीं बताएंगे, पहले स्टोरी सुनाएंगे, उसके बाद तीन और चार वाला, नहीं तो तीन चार वाला फिर हम लोग मतलब इतना सारा कुछ अभी और पढ़ना है, तुम लोग नोट करना चाहो तो नोट कर सकते हो, ठीक है, और बाकी तो डीपली स्टडी करेंगे ही। तो आ, चलो इसको आगे, इसका जो बेसिक नॉलेज है ना वो हम आगे के वीडियो में दे देंगे।